चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं Negotiable Instrument Act 1881। सबसे पहले negotiable instrument का मतलब क्या है as per Negotiable Instrument Act? देखिए, it includes promissory note, bills of exchange and cheque. तीन चीजें इसके अंदर इंक्लूड होती हैं, promissory note, bills of exchange या cheque. Payable either to order और टू द बियरर। अब आप कहेंगे ईदर टू ऑर्डर और टू द बियरर क्या होता है? अभी सिंपल वर्ड्स में आपको समझाऊंगा, बाकी डिटेल में आगे बात करेंगे। कभी आपने चेक पे देखा हो तो कई बार हम क्या करते हैं, चेक पे सेल्फ लिख देते हैं। तो सेल्फ चेक, अगर चेक पे हम सेल्फ लिख दें तो क्या होता है कि जो भी व्यक्ति उस चेक को बैंक में लेके जाएगा उसको पेमेंट मिल जाएगी। बट अगर हम किसी का नाम उसके ऊपर लिख दें तो सिर्फ उसी व्यक्ति के अकाउंट में पेमेंट आएगी, उसी व्यक्ति को पेमेंट मिलेगी जिसके नाम पर वो चेक है। तो अगर किसी का नाम मेंशन है तो ऑर्डर हो गया, और अगर सेल्फ मेंशन है तो हम उसे क्या बोल देंगे कि वो पेबल टू बियरर है। अभी सिंपल सा एग्जांपल दे रहा हूँ, लेटर ऑन डिटेल डिस्कशन इस पे करेंगे। Also negotiable instrument may be made payable to payable jointly. हो सकता है आप बिल्स ऑफ एक्सचेंज कोई बनाए तो वो जॉइंटली नाम पे पेबल हो। जॉइंटली मतलब एक तो होता है कि सपोज मिस्टर ए को पेबल है बट ए एंड बी अगर कंबाइनली पेबल है तो that will be called as jointly. ठीक है, तो negotiable instrument जरूरी नहीं कि एक पर्टिकुलर पर्सन के नाम पे बनेगा, it may be paid payable jointly. समझ में आई बात? फटाफट इसको नोट करिए फास्ट। चलिए, अब promissory note, bills of exchange और cheque is payable to be order. इसका मतलब क्या है? अगर पेबल टू ऑर्डर है तो इसका मतलब है it means payable to a particular person. जैसा भी मैंने आपको एग्जांपल दिया कि चेक के केस में अगर किसी व्यक्ति का नाम लिखा हुआ है तो उसी व्यक्ति को उसकी पेमेंट मिलेगी और किसी को नहीं मिलेगी। तो it simply means it is payable to a particular person. Promissory note, bill of exchange और cheque is payable to bearer, इसका मतलब क्या है? It means payable to person holding the instrument. जैसे मैंने आपको बताया चेक पे अगर सेल्फ लिखा हुआ है तो जो भी उसको होल्ड कर रहा है उसको पेमेंट मिल जाएगी। जितना आपको बता रहा हूँ सिर्फ उतना करना है, उससे ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं। अच्छा, some examples of instrument that which are for the time being by law और custom usage of trade are negotiable. Government के promissory notes, Shahjahan hundis, delivery orders, railway receipts, draft, banker draft. तो ये कुछ ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स हैं जो आज भी नेगोशिएबल हैं। हुंडीज क्या होती हैं ये मैं थोड़ा सा आपको बताना चाहूँगा। क्या होता था हुंडीज के अंदर, जैसे कोई रेपुटेटेड पर्सन है मार्केट का, ठीक है, तो वो क्या करता है, एक हुंडी लिख देता है। हुंडी क्या लिख देता है, जैसे उसने एक पेपर पे लिख दिया कि इस पेपर के अगेंस्ट जो ये पेपर लेके आएगा मैं उसको एक लाख रुपए दूंगा आफ्टर थ्री मंथ्स, ठीक है, मैं आफ्टर थ्री मंथ्स उसको एक लाख रुपए दूंगा।
अब क्योंकि वो पर्सन रेपुटेटेड है तो कोई भी उस पर ट्रस्ट करने के लिए तैयार है कि ये व्यक्ति एक लाख रुपए देगा इस पेपर को जो लेके आएगा आफ्टर थ्री मंथ्स, और ये पेपर उसने किसी मिस्टर ए को बेच दिया नब्बे हज़ार का, ठीक है। अब वो मिस्टर ए आगे किसी मिस्टर बी को बेचेगा 92 का, वो आगे 93 का, 94 का बेचते रहेंगे, क्योंकि पता है तीन महीने बाद इस पेपर के अगेंस्ट एक लाख रुपए मिल जाएंगे। तो ये जो पेपर ऐसे लिखा गया है कि मैं इस पेपर के अगेंस्ट आफ्टर थ्री मंथ्स एक लाख रुपए दूंगा, this is basically called as hundis, ठीक है। तो कई बार लोगों पे हुंडीज पड़ी होती है, इसका मतलब उनको एक स्पेसिफिक सम जो है मिलना है। क्लियर? तो जस्ट आपकी रेफरेंस के लिए, वैसे एग्जाम में क्वेश्चन आने के चांसेस कम है। हाँ, ये दो डेफिनेशंस जो हैं ये आपसे एक एक नंबर के अंदर पूछी जा सकती हैं। चलिए बात करते हैं कि प्रोमिसरी नोट क्या होता है। ये डेफिनेशन आपको बाय हार्ट याद होनी चाहिए पूरी की पूरी, एग्जाम में आपसे दो से तीन नंबर में पूछी जाती है। Promissory note is an instrument in writing. सबसे पहली चीज कि ये राइटिंग के अंदर होना चाहिए। अगर ओरल है तो उसको आप प्रोमिसरी नोट नहीं मान सकते। ओरली किसी ने बोल दिया मैं आपको पैसे दूंगा तो that is not a promissory note, it should be in writing. Not being a bank note और करेंसी नोट। बैंक नोट या करेंसी नोट जो है उसको प्रोमिसरी नोट नहीं माना जाता। जबकि अगर आप देखें करेंसी नोट पे लिखा होता है I promise to pay rupees hundred to the bearer of the instrument, मैं धारक को सौ रुपये अदा करने का वचन देता हूँ। आप देखें ध्यान से ऐसा लिखा होता है, but as per negotiable instrument act वो प्रोमिसरी नोट नहीं होता, ठीक है। तो सेकंड चीज जो आपको समझनी है कि it should not be a currency note, ठीक है, या बैंक नोट किसी भी तरीके का नहीं होना चाहिए। हिंदुस्तान में अब जो बैंक नोट हैं ये प्रचलन में बिल्कुल भी नहीं है, नहीं देखने को मिलते। मेन जो है वो करेंसी नोट देखने को मिलते हैं हमें। कंटेनिंग एन अनकंडीशनल अंडरटेकिंग, सबसे बड़ी चीज जो इसमें लिखी हुई है अनकंडीशनल, मतलब बिना किसी कंडीशन के अंडरटेकिंग। अंडरटेकिंग क्यों? क्योंकि देखो प्रोमिसरी नोट में व्यक्ति प्रॉमिस करता है कि मैं पैसे दूंगा, इसलिए वर्ड यूज किया गया अंडरटेकिंग। यही बिल्स ऑफ एक्सचेंज में हम वर्ड यूज करेंगे ऑर्डर, क्योंकि उसके अंदर ऑर्डर दिया जाता है कि आपको पैसे देने हैं। अनकंडीशनल का मतलब क्या है, नाम से ही पता लगता है कि किसी भी तरीके की कोई कंडीशन नहीं होनी चाहिए। देखिए यहां पर एक छोटी सी चीज आपको समझनी है, there may be a condition, हो सकता है कि कंडीशन हो, लेकिन that condition must be certain, वो कंडीशन जो है सर्टेन होनी चाहिए। लाइक लाइक, मैं सिंपल सा एग्जांपल देता हूं, बड़े ध्यान से समझिएगा। मिस्टर ए ने मिस्टर बी को बोला कि मैं आपको पेमेंट करूंगा तीन महीने बाद, I promise to pay you rupees ten thousand after three months. There is a condition, after three months I will pay you, but it is very much certain.
सपोज उन्होंने ये लिखा I will pay you rupees ten thousand whenever I will have the money. अब ठीक है, कंडीशन तो लगाई है, but whenever I will have the money, आप पे पैसा कब होगा? It's not certain, it's highly uncertain. तो अनकंडीशनल का मतलब ये नहीं है कि आप ये समझो कोई कंडीशन ही नहीं हो सकती। कंडीशन हो तो सकती है लेकिन वो वेरी मच सर्टेन होनी चाहिए कि कब वो फुलफिल होगी। तो it must be in writing, not oral, it should not be a currency note and it is a unconditional undertaking signed by the maker. जो मेकर है उसे साइन करता है, मतलब जो भी प्रॉमिस दे रहा है व्यक्ति वो उसे साइन करेगा। साइंड बाय द मेकर या ड्रॉअर ऑफ नोट, जो भी उसको बना रहा है वो उसको साइन करेगा कि मैं ये पैसा आपको पे करूंगा। To pay a certain sum of money. The fifth point that you have to understand, certain. Certain मतलब फिक्स्ड अमाउंट ऑफ मनी। ऐसा नहीं हो सकता कि प्रोमिसरी नोट आपने ड्रॉ कर दिया, ठीक है, और उसके ऊपर लिखा हुआ है कि I will pay you necessary amount after three months. तो वो जो वर्ड लिखा हुआ है necessary amount after three months, वो प्रोमिसरी नोट को इनवैलिड कर देता है। There should be a fixed amount of money, that is there should be a certain sum of money that should be present on promissory note, और to the order of a certain person और to the bearer of instrument. क्या लिखा हुआ है? Certain sum of money only to, या तो सपोज मिस्टर ए ने मिस्टर बी को प्रोमिसरी नोट दिया, ठीक है, तो ए ने बी को दिया certain sum of money only to, या तो उसको या और to the order of B के ऑर्डर पे, सपोज बी ने आगे सी को इंडोर्स कर दिया, सी ने आगे डी को इंडोर्स कर दिया, तो और to the order of a certain person और to the bearer of the instrument. वो डिपेंड करेगा कि जो इंडोर्समेंट हुई है वो किस तरीके की हुई है। अब मैं यहां पर आपको छोटी सी चीज बताना चाहूंगा, बड़े ध्यान से समझिए। सपोज ए ने बी को प्रोमिसरी नोट दिया और उस पर लिखा कि I will pay you rupees, I will pay the rupees ten thousand to Mister B only after three months. I will pay rupees ten thousand to B only after three months. मैं दस हजार रुपये पे करूंगा सिर्फ बी को आफ्टर थ्री मंथ्स। तो अगर बी ओनली लिख दिया तो ऑब्वियसली उसको इंडोर्स नहीं किया जा सकता क्योंकि उसमें लिख दिया, तो इसलिए लिखा हुआ है ओनली टू और टू द ऑर्डर ऑफ। अब सपोज उन्होंने लिखा I will pay rupees ten thousand to B और ऑर्डर, मतलब या तो बी को पे करूँगा या उनके ऑर्डर पे किसी को पे करूँगा, ठीक है। और बी ने आगे इंडोर्स कर दिया सी को, तो ऑब्वियसली फिर सी को भी पेमेंट मिल जाएगी। और to the order of a certain person. और आगे क्या लिखा है, और to the bearer of the instrument. Suppose, अब बड़े ध्यान से देखिएगा जो मैं आपको बताने जा रहा हूं, ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। जब बी ने सी को इंडोर्स किया तो उस पर लिखा पे टू सी और order sign by B, B ने उसको साइन किया, ठीक है, ये इंडोर्समेंट हो गई। सी ने आगे उसे डी को इंडोर्स किया। अब जब सी ने आगे उसे डी को इंडोर्स किया तो उस पर लिखा pay to bearer sign by C. दोनों में डिफरेंस क्या है, ध्यान से देखिए। अगर एक बार उस पर बियरर लिख दिया गया तो इसका मतलब ये है कि अब आगे ये जिसके हाथ लगता चला जाएगा इंस्ट्रूमेंट, सपोज डी से चोरी करके ई के पास चला गया, ई ने चोरी कर ली डी से, तो ई को पेमेंट मिल जाएगी। बियरर लिखने का मतलब होता है that whosoever is holding it, वो उसका मालिक है, सिंपल सी बात। जब तक ऑर्डर लिखा हुआ है सी और ऑर्डर, इसका मतलब सी को मिलेगी या सी इंस्ट्रक्शन देगा तो उसको मिलेगा, लेकिन एक बार उस पर बियरर लिख दिया तो इसका मतलब जो होल्ड कर रहा है उसको मिलेगी। तो प्रोमिसरी नोट हो सकता है कि आप सर्टेन पर्सन के लिए बनाएँ या और to the bearer of the instrument. तो मेन बातें जो आपको इसके अंदर ध्यान रखनी है अच्छे से कि राइटिंग में होना चाहिए, it should not be a currency note, unconditional होना चाहिए। अनकंडीशनल मतलब कंडीशन हो सकती है but that should be certain, it should be signed by the maker, without sign है तो इनवैलिड होगा। फिक्स्ड अमाउंट ऑफ मनी होना चाहिए, अनसर्टेनिटी उसको लेके नहीं होनी चाहिए। तो ये पाँच बातें तो जो आप अलग से स्पेसिफिकली लिख भी लें, और ये डेफिनेशन उम्मीद करता हूँ कि अब आपको अच्छे से दिमाग में बैठ जाएगी। Instrument in writing, not a currency note, unconditional, signed by the maker, certain sum of money, only to, order of और टू द बियरर। ये सब आपको इस तरीके से मेंशन करके आना है। इसे आठ नंबर दे देना, टोटल 1 2 3 4 5 6 7 8, ताकि आप डेफिनेशन लिखो तो आपको सब वर्ड्स याद आए। आइए कुछ एग्जांपल्स देखते हैं प्रोमिसरी नोट के। I promise to pay P और ऑर्डर रुपीज 500। तो देखिए it is in writing, unconditional undertaking है, येस और नो। उसके बाद साइन बाय द मेकर हम एज्यूम करेंगे there is a certain sum of money, तो it's a valid promissory note, all the conditions are satisfied. I acknowledge myself to be indebted to B rupees 1000 to be paid on demand for value received. तो यहाँ पे भी ऐसी कोई दिक्कत समझ में नहीं आ रही है, चारों सारी कंडीशंस फुलफिल हो रही हैं, वैलिड प्रोमिसरी नोट है। Mister B I O U rupees 1000। Now what is this I O U? There is no undertaking. देखिए क्या लिखा हुआ है, there should be unconditional undertaking.
यहाँ पर कोई अंडरटेकिंग नहीं दी, जैसे उन्होंने यहाँ लिखा आई एक्नॉलेज, आई प्रॉमिस, ऐसी अंडरटेकिंग यहाँ पर कुछ भी नहीं है, तो हम इसको जो है प्रोमिसरी नोट नहीं कह सकते, इसलिए वैलिड प्रोमिसरी नोट नहीं है। आई प्रॉमिस अंडरटेकिंग है 500 certain sum of money and all other sums. अब all other sums of money लिख दिया, जबकि लॉ क्या कहता है, there should be a certain sum of money, yes और नो। तो यहाँ पर कोई सर्टेन सम ऑफ मनी नहीं है, इस वजह से ये प्रोमिसरी नोट नहीं है, क्योंकि प्रोमिसरी नोट के लिए there should be a certain sum of money. I promise to pay B rupees 500 first deducting there out any money which he may owe me. तो देखिए यहाँ पर भी अगर देखा जाए कोई सर्टेन सम ऑफ मनी नहीं है, क्योंकि कितने एक्सपेंस डिडक्ट करेगा कुछ फिक्स नहीं है, तो इसे भी हम प्रोमिसरी नोट नहीं कहेंगे। I promise to pay B rupees 500 7 days after my marriage with C. अरे अब देखो यहाँ पे हमने पढ़ा है अनकंडीशनल अंडरटेकिंग होनी चाहिए, यहाँ कंडीशनल है। और सर आप कहो, आपने ये कहा था कि कंडीशन अगर सर्टेन है तो उसे हम वैलिड कहेंगे, तो ठीक है एक बात बताओ, after my marriage with C, उसकी शादी कब होगी सी से, हम क्या कुछ डिसाइड कर सकते हैं? नहीं कर सकते। तो it's not a unconditional undertaking, इस वजह से हम इसको प्रोमिसरी नोट नहीं कहेंगे। समझ में आई बात? I promise to pay B rupees 500 on D's death provided D leaves me enough money to pay that sum. देखिए अगर ये सिर्फ यहाँ तक होता, I promise to pay B rupees 500 on D's death, मैं इसे प्रोमिसरी नोट कह देता क्योंकि डेथ जो है वेरी मच सर्टेन है। ठीक है, कंडीशन लगी हुई है बट वो सर्टेन होती क्योंकि डेथ जो है वो सर्टेन है, बट उसने क्या लिखा, provided D leaves me enough to pay that sum, वो इतना पैसा छोड़ के जाए कि मैं पे कर सकूं, तो ये जो है एक अनकंडीशनल अंडरटेकिंग हो जाती है, इसे हम प्रोमिसरी नोट नहीं कहेंगे। I promise to pay B rupees 500 and to deliver him my black horse on 1 January next. तो देखिए प्रोमिसरी नोट के डेफिनेशन में बड़ा क्लियर है, सर्टेन सम ऑफ मनी होना चाहिए, money means legal tender money. तो क्योंकि यहाँ पर नॉट पेबल इन मनी है, मतलब मनी के अलावा दूसरी चीज़ों में भी पेबल है, not only in money terms, तो इस वजह से हम इसे प्रोमिसरी नोट नहीं कहेंगे। तो ये कुछ एग्जाम्पल इस तरीके के आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसे तैयार कर लीजिए अच्छे से। चलिए ये बिल ऑफ एक्सचेंज देखते हैं क्या होता है। It's an instrument in writing, first condition same as promissory note, containing an unconditional order. देखिए प्रोमिसरी नोट में अंडरटेकिंग होती है, बिल ऑफ एक्सचेंज में ऑर्डर होता है। सपोज ए ने ड्राफ्ट बना के भेजा बी को, जिसे बी एक्सेप्ट करेगा, तो ए ने अगर बिल बना के भेजा है जिसे बी एक्सेप्ट करेगा, तो ए ने ऑर्डर दिया है बी को कि भैया आप इसे एक्सेप्ट करो। बी अगर अपनी तरफ से ही बना के भेजता कि I promise to pay rupees इतना टू मिस्टर ए, तो वो प्रॉमिसरी नोट होता, वो अंडरटेकिंग दे रहा है। लेकिन यहाँ पर ए ने ऑर्डर दिया है कि आपको मुझे इतने पैसे देने हैं। Sign by the maker that is mister A, directing to pay a certain person to pay a certain sum of money only to or to the order of certain person or to the bearer of the instrument. बाकी चीजें आप देखेंगे एब्सोल्युटली सेम है। जो मेन डिफरेंस है वो ये कि वहां पर अनकंडीशनल अंडरटेकिंग होती है, यहाँ अनकंडीशनल ऑर्डर होता है। At the end of this act मैं आपको एक डिफरेंस दूंगा बिल ऑफ एक्सचेंज और प्रॉमिसरी नोट के। तो जब ये आपका पूरा का पूरा एक्ट कंप्लीट हो जाए तो उसके बाद उसे जरूर करिएगा, कई बार पांच नंबर का एग्जाम में पूछ लिया जाता है। इसके बाद अगर हम बात करें कि चेक क्या होते हैं as per negotiable instrument act, तो cheque is a bill of exchange drawn on specified banker and payable on demand. Suppose मैंने आपको एक, एक लाख रुपए का चेक दिया, ठीक है। अब मैंने आपको एक लाख रुपए का चेक दिया और मेरा खाता है आईसीआईसीआई बैंक में, तो drawn on a specified banker ICICI bank, payable on demand. जब आप उसे अपने बैंक में ले जाके प्रेजेंट करेंगे, डिपॉजिट करेंगे, सपोज मैंने आपके नाम पे दिया है, आप उसे अपने अकाउंट में जाके डिपॉजिट करते हैं, जब भी करते हैं उसकी एक टाइम लिमिट होती है। As per RBI policy cheque को तीन महीने के अंदर मैक्सिमम आपको प्रेजेंट करना होता है। जब भी आप प्रेजेंट करेंगे उसी समय आपको पेबल ऑन डिमांड है। It includes electronic image of a truncated cheque and a cheque in electronic form. अब ये क्या होता है बड़े ध्यान से समझिएगा। देखिए, सपोज मैंने आपको वन लाख का चेक दिया आईसीआईसीआई का, आपने उसे, आप मिस्टर बी हैं सपोज, आपने उसे अपने बैंक में एचडीएफसी में डिपॉजिट कर दिया, ठीक है। तो होता क्या है, एचडीएफसी बैंक और आईसीआईसीआई के बीच में कैसे ट्रांजैक्शन होगा, there is a clearing house. HDFC क्या करता है, इस चेक को क्लियरिंग हाउस में भेजेगा। क्लियरिंग हाउस के अंदर कैसे भेजेगा, उस चेक को आज के टाइम पे स्कैन किया जाता है और स्कैन करके क्लियरिंग हाउस में भेज दिया जाता है। फिर क्लियरिंग हाउस में दोनों बैंक्स के रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, आईसीआईसीआई के, एचडीएफसी के, और कुछ वेरिफिकेशन के बाद पैसा जो है उस खाते से निकाल के एचडीएफसी के खाते में ट्रांसफर कर दिया जाता है। तो बेसिकली जो फिजिकल चेक होता है, जब उसको स्कैन किया जाता है, इलेक्ट्रॉनिकली कन्वर्ट किया जाता है, उसको हम बोलते हैं ट्रंकेटेड चेक, ठीक है। And it is for the purpose of clearing.
चेक इन इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म क्या होता है? इसमें कोई फिजिकल पेपर का इन्वॉल्वमेंट ही नहीं होता, ये चेक इलेक्ट्रॉनिकली ही बनता है और ऐसे इस तरीके से उस पर डिजिटली जो है वो साइन किए जाते हैं। आपको ये जनरली देखने को नहीं मिलता, ये कॉर्पोरेट लेवल्स पे चलता है, बहुत हाई लेवल पे, in day to day life ये हमें देखने को नहीं मिलता। बस आप ये समझ लीजिए जो चीज़ आप फिजिकल फॉर्म में देखते हैं चेक की, अगर वही इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में हो जाए तो that is cheque in electronic form. Truncated अलग है, जब फिजिकल को ही स्कैन करते हैं for the purpose of clearing house ताकि उसके आईसीआईसीआई से पैसा एचडीएफसी में आए, तो हमने उसको बोला है ट्रंकेटेड चेक। समझ में आई बात? श्योर। तो चेक और या bill is a bill of exchange जो कि स्पेसिफाइड बैंकर पे होगा, payable on demand and it includes the electronic image of a truncated cheque and cheque in the electronic form. ठीक है, बैंकर में कौन आएँगे? Banker and any post office saving account. Post office के जो सेविंग बैंक हैं वो भी इसके अंदर कवर होते हैं, उसके अगेंस्ट भी चेक इशू किए जाते हैं। समझ में आई बात? यहाँ चेक इन इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म की डेफिनेशन है, अगर आप देखें, cheque drawn in electronic form by using any computer resource and signed in a secure system with digital signature. आप इसको और electronic signature as the case में भी इतना ही कर लीजिए। ठीक है, Truncated check during the course of clearing house, either by the clearing house or by the banker, whether paying or receiving payment immediately on generation of an electronic image for transmission substituting for further physical movement of the check in writing. Sir इतना तो हमें याद रहेगा, बहुत अच्छा। तो आप एक काम करिए, means a check which is truncated during the course of clearing cycle either by the clearing house or by the bank, ये मत करिए, ठीक है, in electronic image for transmission substituting for further physical, इतना तो एटलीस्ट आप कर सकते हो, ज़्यादा भी सिंप्लीफाई मत करवाया करो। चलिए, cheque is also a bill of exchange but is drawn on a banker and payable on demand. ये बात ध्यान रखनी है, यहाँ पर भी लिखा होता है cheque is a bill of exchange, एक तरह का बिल ऑफ एक्सचेंज ही होता है, बट इसमें दिक्कत चीज़ है कि ये पे ड्रॉन सिर्फ बैंकर पे होता है और पेबल ऑन डिमांड होता है। ये आपसे वन मार्क में पूछा जा सकता है, एकदम स्पेशल। तो आपने देखा कि एग्जैक्टली बिल ऑफ एक्सचेंज क्या है, चेक क्या है, ट्रंकेटेड चेक क्या है, चेक इन इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म क्या है, सारा ये जो है फटाफट एक बार नोट डाउन करिए फास्ट। चलिए बात करते हैं ड्रॉर एंड ड्रॉई। देखिए बिल ऑफ एक्सचेंज और चेक के केस में person who is a maker, जो बिल बनाता है या चेक बनाता है उसको हम बोलते हैं drawer. Person who is directed to pay, और जिसने पेमेंट करनी होती है उसको हम क्या बोलते हैं, ड्रॉई। ठीक है, इसके बाद drawee in case of need, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। When the in the bill or in any endorsement thereon The name of any person is given in addition to the drawee. Drawee के अलावा, ड्रॉई कौन होता है जिसने पेमेंट करनी होती है, उसके अलावा किसी और का भी नाम दिया जाता है to be resorted in case of need, जिसको आप कांटेक्ट कर सकते हो, रिसोर्ट कर सकते हो अगर कुछ जरूरत पड़ती है। Such person is called drawing in case of need. Suppose mister A है, बिल बनाया, मिस्टर बी ने एक्सेप्ट किया और साथ में उस पर बी के साथ मिस्टर सी का भी नाम दे दिया गया, तो mister C draw in case of need है, इनकेस बी ट्रेसेबल नहीं है, उनसे कांटेक्ट नहीं हो पा रहा है, तो आप मिस्टर सी से कांटेक्ट कर सकते हैं। तो when in the bill और in any endorsement, point number 1, the name of any person is given in addition to the drawee, point number 2 यहां तक, to be resorted in case of need, point number 3, such person is called as drawee in case of need. समझ में आई बात? श्योर। इसके बाद बात करते हैं एक्सेप्टर कौन होता है। तो after the drawee of a bill has signed his assent upon a bill, जब ड्रॉई बिल को साइन कर देता है और उसे डिलीवर कर देता है, एंड डिलीवर द सेम और give notice of such signing to the holder. Holder मतलब ड्रॉअर को इंफॉर्मेशन दे देता है कि भैया मैंने बिल साइन कर दिया है, ठीक है, या उसको डिलीवरी दे देता है, फिजिकली उसको हैंड ओवर कर देता है, और to some person on his behalf या उसके एजेंट को, तो ही इज कॉल्ड द एक्सेप्टर। तो सिंपल सी चीज है, ड्रॉ ही एक्सेप्टर है, लेकिन ड्रॉई एक्सेप्टर कब बनेगा? ड्रॉई एक्सेप्टर तब बनेगा जब वो उस इंस्ट्रूमेंट को साइन कर देगा, प्लस इसकी इंफॉर्मेशन जो है, इंफॉर्मेशन ऑफ साइनिंग कि वो इंस्ट्रूमेंट साइन हो चुका है, वो इंफॉर्मेशन जो है होल्डर के पास, ड्रॉअर के पास पहुंच जाएगी, या इंस्ट्रूमेंट ही डिलीवर कर दिया जाएगा, या उसके एजेंट को इंफॉर्मेशन दे दी जाएगी, तो वो एक्सेप्टर बनेगा। समझ में आई बात? जितना मैंने येलो अंडरलाइन किया है सिर्फ उतना ही पार्ट आपको नोट करना है और कुछ भी नहीं करना। समझ में आई बात? श्योर। इसके बाद एक्सेप्टर फॉर ऑनर, ये क्या होता है? Undertaking by third party to accept and pay bill of exchange that was dishonoured either by non acceptance और by non payment by the party to whom it was drawn. मतलब जब कोई third party, undertaking by third party मतलब एक तरह से कोई guarantor, to accept and pay bill of exchange, वो कहता है कि मैं बिल ऑफ एक्सचेंज की पेमेंट करूंगा अगर ये बिल डिसऑनर हो गया किसी भी कारणवश, चाहे नॉन एक्सेप्टेंस की वजह से या नॉन पेमेंट। नॉन एक्सेप्टेंस की वजह से कब होता है? जैसे ए ने बिल भेजा बी को और बी ने उसे साइन ही नहीं किया, तो हम कहते हैं it is dishonoured by non acceptance, ठीक है। बट उसे साइन कर दिया और साइन के बाद पेमेंट नहीं करी, तो हम उसे बोलते हैं डिसऑनर्ड बाय नॉन पेमेंट। तो undertaking by third party to accept and pay BOE that was dishonoured either by non acceptance और by non payment by the party to whom it was drawn.
तो उस केस के अंदर वो अंडरटेकिंग जो दे रहा है उसको हम बोलते हैं एक्सेप्टेंस फॉर ऑनर। इस चीज को हम एक्सेप्टेंस सुप्रा प्रोटेस्ट भी बोलते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है, बहुत सिंप्लीफाई करके आपके सामने रखी है, प्लीज इसको करिएगा। तो आपने देखा ड्रॉअर कौन है, ड्रॉई कौन है, draw in case of need कौन है, एक्सेप्टर कौन है, एक्सेप्टर फॉर ऑनर कौन है। चलिए अब देखते हैं पे कौन होता है। सिंपल वर्ड्स में फाइनली जिसको पैसे मिलते हैं या अगर वो खुद नहीं ले रहा उसका एजेंट ले रहा है तो ऑब्वियसली हम उसको क्या कहते हैं, पे। तो person named in the instrument to whom और to whose order the money is by the instrument directed to be paid. Whose order मतलब इसका यहाँ पे एजेंट है, ठीक है, इज कॉल्ड द पे। तो कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस हैं जो एग्जाम में पूछी जा सकती हैं, जिसमें एक्सेप्टर फॉर ऑनर और draw in case of need जो है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फटाफट सारी डेफिनेशंस नोट करिए फास्ट। चलिए बात करते हैं प्रोहिबिशन बाय आरबीआई। देखिए दो negotiable instrument act अलाउ करता है, लेकिन आरबीआई एक्ट 1934 क्लियरली कहता है कि कोई भी ऐसा प्रोमिसरी नोट जो कि पेबल है बीयरर को वो इशू नहीं किया जा सकता, या कोई भी ऐसा bill of exchange which is payable to bearer on demand. Payable to bearer on demand मतलब कि जैसे ही प्रेजेंट किया वैसे ही पेमेंट हो जाए, ये पॉसिबल नहीं है। एटलीस्ट 3 डेज ऑफ ग्रेस आपको पता है बिल ऑफ एक्सचेंज के केस में होते हैं, तो वो जो है जरूर प्रोवाइड करने पड़ेंगे। तो आरबीआई एक दो चीज़ों की परमिशन नहीं देता, इस पे आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। चलिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो आप कर रहे हैं, holder and holder in due course, इस पे क्वेश्चन आने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। देखिए होल्डर ऑफ बिल हम किसको बोलते हैं, जो भी ऐसा व्यक्ति, कोई भी ऐसा पर्सन जिसके पास बिल का पोजीशन है and he is entitled to recover the amount, उसको हम बोल देते हैं कि वो होल्डर है। मतलब सपोज मेरे पास एक बिल ऑफ एक्सचेंज है जिससे मैं मिस्टर बी से पेमेंट ले सकता हूँ, तो मैं एक तरह से होल्डर हूँ उसका। But holder in due course कौन होता है? तो कोई भी ऐसा व्यक्ति जिसने बिल लिया है for a consideration and in good faith. Good faith मतलब उसे सपोज ए ने बी से बिल लिया, मतलब ए ने बिल एक्सेप्ट किया था और बी ने बिल ड्रॉ किया था, ठीक है, बी ने इसे आगे इंडोर्स कर दिया सी को। अब ए ने जो एक्सेप्ट किया था और बी ने जो बिल ड्रॉ किया था, ये बाय वे ऑफ फ्रॉड हुआ है, ठीक है। अब कायदे से बाय वे ऑफ फ्रॉड है तो बिल ऑफ एक्सचेंज इनवैलिड हो जाता है। तो बी को हम होल्डर तो कहेंगे लेकिन होल्डर इन ड्यू कोर्स नहीं कह सकते। Might be for consideration but, but it is not in good faith, it has been obtained by way of fraud. अब सपोज बी ने आगे उसे इंडोर्स कर दिया सी को, और सी को इसके बारे में कुछ भी नहीं पता कि ये बिल ए से बाय वे ऑफ फ्रॉड लेके गया है। सी ने कोई ट्रांजेक्शन करी तो कंसिडरेशन थी, ठीक है, गुड फेथ के अंदर लिया, उसे ए के साथ फ्रॉड हुआ इसके बारे में कुछ भी नहीं पता, प्लस जो बिल है वो बी से सी के पास आ गया, that is now he is in possession of negotiable instrument, plus before the maturity, suppose bill की ड्यूरेशन थ्री मंथ्स की है तो तीन महीने से पहले ही वो इंडोर्स हो जाना चाहिए। तो अगर ये चार कंडीशंस फुलफिल होती हैं तो हम उसको कहते हैं कि that is basically a holder in due course. तो अगर डेफिनेशन आ जाए कि होल्डर इन ड्यू कोर्स कौन होता है, क्या होता है, तो आपको सिंपली क्या लिखना है, person who for consideration in good faith has the possession of negotiable instrument before the maturity of bill will be called as the holder in due course. तो holder and holder in due course में बहुत डिफरेंस होता है। और मैं आपको एक बात बताऊं, अगर कोई व्यक्ति होल्डर इन ड्यू कोर्स है, सपोज मिस्टर ए और मिस्टर बी है, मिस्टर बी के पास बिल आया बाय वे ऑफ फ्रॉड, ठीक है, और उन्होंने आगे वो सी को दे दिया जो कि होल्डर इन ड्यू कोर्स है, उनको इस चीज़ के बारे में नहीं पता। अब सपोज वो पेमेंट लेने जाते हैं मिस्टर ए से और मिस्टर ए पेमेंट देने से मना कर देते हैं, तो भी मिस्टर ए को सी को पेमेंट देनी पड़ेगी चाहे उनके साथ फ्रॉड हुआ है। क्यों? क्योंकि देखो सी जो है होल्डर इन ड्यू कोर्स है, अभी हम आगे पढ़ेंगे कि अगर एक बार कोई व्यक्ति होल्डर इन ड्यू कोर्स बन जाता है तो इरिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि ओरिजिनली बिल का क्या स्टेटस था, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, एकदम वो गंगा के पानी की तरह क्लीन हो जाता है। जी हाँ, गंगा के पानी की तरह क्लीन हो जाता है। इसका मतलब मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि ठीक है बिल डिफेक्टिव था, लेकिन वंस वो किसी ने कंसिडरेशन के अगेंस्ट इन गुड फेथ और बिफोर द मैच्योरिटी एंड उसके पास पोजेशन है, तो फिर वो होल्डर इन ड्यू कोर्स बन गया, उसको पेमेंट का डिनाइल नहीं किया जा सकता। यहाँ पर ए जो है बी से रिकवर करेगा जो उसने करना है, लेकिन सी को पेमेंट के लिए आप मना नहीं कर सकते क्योंकि वो होल्डर इन ड्यू कोर्स बन गया। बी जो है वो सिर्फ होल्डर है, उसको मना किया जा सकता है, होल्डर के पास ये राइट नहीं होते, लेकिन if you are holder in due course you can not be denied from the payment. ये लॉ बड़ा क्लियर कहता है, समझ में। हाँ, अगर कोई इलीगल एस्पेक्ट है, इलीगल एस्पेक्ट है, सपोज बी ने एक बिल बनाया, ठीक है, और साइन ऑफ ए फॉर्ज किए, ठीक है, डुप्लीकेट साइन मारे, और उसके बाद बिल सी को दिया और सी जो है होल्डर इन ड्यू कोर्स है, तो यहाँ पे सी जो है ए से पेमेंट नहीं ले सकता, चाहे वो होल्डर इन ड्यू कोर्स है, क्योंकि फॉर्जरी जो है उसको इलीगल माना जाता है। ठीक है, इलीगल जो चीज़ है उसको आप लीगल नहीं कर सकते। यहाँ पर होल्डर इन ड्यू कोर्स जो है किसी भी हाल में पैसे नहीं ले सकता अगर फॉर्जरी का केस है तो। आप ये देखिए जरा, यहाँ पर एक एग्जाम्पल है, इसको पढ़िएगा, बहुत इंपॉर्टेंट और अच्छा एग्जाम्पल है, एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। ठीक है, फटाफट इसको आप पहले होल्डर कौन है, होल्डर इन ड्यू कोर्स कौन है, इसको नोट डाउन करिए, उसके बाद ये एग्जाम्पल पूरा एक बार रीड करिए।
चलिए आगे बात करते हैं। देखिए एक्ट में थोड़ी सी जो डेफिनेशंस है ना बहुत ज़्यादा हैं और टेक्निकल सेंस में है, तो कोशिश ये करी है कि आपको उसे एकदम तोड़ के और सिंपल वर्ड्स में दे दिया जाए। उसके बाद सेंटेंस आप खुद बना लें, क्योंकि अब आप इतना लॉ पढ़ चुके हैं, आपको लॉ की राइटिंग समझ में आ चुकी है किस तरीके से लिखना है। तो यहाँ पर आपको उसे तोड़ के और सिंपल वर्ड्स में दिया गया, इससे सेंटेंस आप खुद बनाएंगे, ठीक है ना। चलिए पेमेंट इन ड्यू कोर्स का मतलब क्या होता है? तो सिंपल वर्ड, अगर पेमेंट हुई है ऑन या बिफोर मैच्योरिटी डेट, ठीक है, एंड इन गुड फेथ हुई है, plus without negligence, that is no reasonable ground that he is not entitled to receive the payment, तो उसको हम बोलते हैं payment in good course. Suppose A के पास, ए ने कोई बिल एक्सेप्ट किया था, ठीक है, बी के अगेंस्ट, बी ने उसे आगे सी को दिया, सी ने आगे उसे डी को दिया, डी ने आगे ई को दिया। ई आया ए के पास, उसने अपना आधार कार्ड दिखाया, ठीक है, जो भी वैलिड आइडेंटिटी, आइडेंटिटी थी वो दिखाई, ठीक है, और कोई भी ऐसे सरकमस्टांस नहीं दिख रहे कि ए जो है ई पे शक करे। ए ने उस जो बिल ई के पास था उसकी पेमेंट कर दी। बाद में पता लगता है कि एक ई जो था वो फ्रॉड था या कुछ भी एक्स वाई जेड पता लगता है, तो ए की लायबिलिटी डिस्चार्ज हो चुकी है, क्योंकि ए ने पेमेंट कर दी, गुड फेथ में करी, प्लस विदाउट नेग्लिजेंस करी, कोई उसके पास रीजनेबल ग्राउंड नहीं था that he is not entitled to receive the payment. हाँ, अगर उसके पास नोटिस होता, बी ने, सी ने, डी ने, किसी ने इन्फॉर्म किया होता कि भैया कोई ई ना कोई व्यक्ति आ सकता है जिसके पास बिल चला गया है, लेकिन उसको हमें इन्फॉर्म करना, फिर भी उसके बावजूद भी ए पेमेंट कर देता है, तो फिर वहां पर माना जाएगा नेग्लिजेंस है। तो अगर आपसे पूछा जाता है पेमेंट इन ड्यू कोर्स क्या है, तो सिंपली ये तीन बातें जो है उसके अंदर आपको मेंशन करके आनी है, ठीक है। देखिए इसे ऐसे ही नोट करिए क्योंकि यही आपके एग्जाम में यूजफुल होगा, और लेकिन एग्जाम में इसे पूरा सेंटेंस बना के प्रॉपर लिख के आइएगा, समझ में आई बात। Inland instrument and foreign instrument. तो देखिए इनलैंड इंस्ट्रूमेंट क्या होता है, कोई भी ऐसा इंस्ट्रूमेंट नेगोशिएबल जो इंडिया में ड्रॉ हुआ ऑन अ पर्सन जो कि इंडिया में ही रहता है और पेबल भी इंडिया के अंदर है, तो हम उसको इनलैंड इंस्ट्रूमेंट कह देंगे। फॉरेन इंस्ट्रूमेंट क्या होगा, कोई भी instrument other than inland instrument, मतलब drawn in India on a person residing outside India. भाई आप बताओ ना फॉरेन इंस्ट्रूमेंट कैसे बनेंगे, कोई भी ऐसा बिल जो इंडिया में ड्रॉ हुआ but on a person residing outside India, तो फिर वो फॉरेन इंस्ट्रूमेंट हो गया। Drawn in India on a person residing in India but payable outside India, तो भी क्या हो गया, वो फॉरेन इंस्ट्रूमेंट हो गया। यस और no. Drawn outside India on a person residing in India, yes और no, and payable in India. तो इस तरीके से आप मल्टीपल केसेस बना सकते हैं। सिंपल वर्ड्स में आपको लिख के आना है तो आप लिख सकते हैं instrument other than inland instrument, और वहां पर आप इनलैंड इंस्ट्रूमेंट की डेफिनेशन लिख के आ जाइए। डेफिनेशन कैसे बनानी है वो मैंने आपको बता दिया, एक बार दोबारा बता देता हूँ। देखो तीनों कंडीशन फुलफिल हो रही है तो इनलैंड, मतलब एक भी कंडीशन फुलफिल नहीं हो रही तो वो फॉरेन इंस्ट्रूमेंट बन जाएगा। तो आप इसके एग्जाम्पल बनाना चाहो तो कैसे बनाओगे, if any negotiable instrument is drawn in India on a person residing in India but payable outside India, तो it will be a foreign instrument. Yes और नो? अगर वो आपसे एग्जाम्पल पूछ लेता है, आपको लिख के आने पड़ जाते हैं, तो आपने कुछ नहीं करना, कोई भी दो चीजें कांस्टेंट रखो एज इट इज और तीसरे वालों को आउटसाइड इंडिया ले जाओ। जैसे drawn in India on a person residing in India, payable outside India. अब उसके बाद आपको कोई एक और एग्जाम्पल लिखना है तो आप एक काम कर लो कि ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट कांस्टेंट रखो, इसको आउटसाइड इंडिया रख दो। Means bill drawn in India payable in India on a person residing outside India, तो भी वो फॉरेन इंस्ट्रूमेंट हो गया। तो अगर तीनों में से कोई भी एक चीज इंडिया से बाहर हो गई तो सिंपल सी बात वो फॉरेन इंस्ट्रूमेंट बन जाएगा। फटाफट इसको नोट करिए। इसके बाद यही चीज सबको एक डायग्राम से उन्होंने समझा रखी है, ठीक है। इसके बाद इंडोर्समेंट का मतलब क्या होता है, तो देखिए कोई भी पर्सन जो negotiable instrument को साइन करता है ईदर ऑन द इंस्ट्रूमेंट और on a slip of paper annexed. मैंने आपको बताया था कि जैसे बिल ऑफ एक्सचेंज है तो क्या होता है, अगर इस पे जगह है आगे तो यहाँ लिख दिया जाता है, बैक साइड पे जगह है तो बैक साइड पे सारी इंडोर्समेंट चलती हैं, और अगर वो खत्म हो जाता है तो उसके साथ एक पेपर अटैच कर दिया जाता है, उस पर लिखा जाता है। अब सपोज ए ने बी को इंडोर्स किया, बी ने सी को किया, सी ने डी को किया, डी ने ई को किया, ई ने एफ को किया, एफ ने जी को किया। हो सकता है मल्टीपल इंडोर्समेंट्स हो, उस पर कोई रिस्ट्रिक्शन तो है नहीं। तो इसीलिए लिखा ईदर ऑन इंस्ट्रूमेंट और on a slip of paper annexed with a purpose of negotiation. Negotiation मतलब उसे आगे ट्रांसफर करने के लिए। तो इंडोर्समेंट अगर आपसे पूछा जाता है तो क्या मतलब है, तो आपने सिंपल सी बात लिख के आनी है। Endorsement simply means signing of negotiable instrument either on the instrument itself or on a slip of paper annexed with the purpose of negotiation is known as endorsement. समझ में आई बात? ठीक है, एकदम सिंपल वर्ड्स में आपको डेफिनेशंस निकाल के दी हैं, ठीक है। हमने अपनी तरफ से पूरी मेहनत करी है, बस अब आपका मकसद काम ये है कि आप इसको पूरा का पूरा अच्छे से यूटिलाइज करें। बहुत इंपॉर्टेंट video है, बड़े ध्यान से देखिएगा। Endorsement in blank and in full. In blank क्या होता है, जब आप इंडोर्समेंट करते हैं इन सच अ मैनर कि it is payable to bearer. किसको पेबल है? बियरर को पेबल है, तो हम बोलते हैं उसे इंडोर्समेंट इन ब्लैंक। देखिए, signs the instrument without mentioning the name of the person to whom it is endorsed, such instrument becomes the bearer instrument and transferable merely by delivery. Suppose A ने B को endorse किया और उस पर लिखा pay to B और order, sign by A। फिर B ने आगे C को endorse किया, लिखा pay to bearer sign by B. तो देखिए जब बी ने आगे इंडोर्स किया तो किसी का नाम मेंशन नहीं किया, बियरर को जिसके भी हाथ में होगा उसको पे कर दिया जाए, तो this will be called as endorsement in blank. लेकिन ए ने जब बी को दिया तो उसका नाम लिखा ए पे टू बी और ऑर्डर। तो इंडोर्समेंट इन फुल क्या होती है? Signs the instrument by adding the name of the person to whom और on his direction amount to be paid at the time of maturity. समझ में आई बात? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें ये बेसिकली एक तरह से इंस्ट्रूमेंट को बियरर इंस्ट्रूमेंट में कन्वर्ट कर देती हैं, ठीक है, और इसकी वजह से इंडोर्समेंट, इन फुल अगर इंडोर्समेंट है तो इंस्ट्रूमेंट जो है ऑर्डर इंस्ट्रूमेंट रहता है, ठीक है। ये आप लिख लीजिएगा कि ये इंस्ट्रूमेंट को क्या बना देता है, बियरर इंस्ट्रूमेंट, और ये उसको ऑर्डर इंस्ट्रूमेंट ही रखता है। कई बार एक चीज एग्जाम में आपसे पूछ ली जाती है, बड़े ध्यान से देखिएगा। एक बार इंस्ट्रूमेंट को बियरर बना दिया, अब सी सोचे कि मैं आगे डी को इसे इंडोर्स करूँ और उस पर लिख दूँ पे टू डी और ऑर्डर साइन बाय सी। तो देखिए एक बार अगर वो बियरर बन गया ना तो इस चीज की कोई वैलिडिटी नहीं है। वंस आपने इंस्ट्रूमेंट को बियरर इंस्ट्रूमेंट बना दिया तो बाद में आप उसे ऑर्डर इंस्ट्रूमेंट में कन्वर्ट नहीं कर सकते। ये चीज आपने लिख भी दी अगर सी ने पे टू डी और ऑर्डर, इसका कोई रेलिवेंट नहीं है। अगर डी से कल दिन कोई छीन के ले जाता है, ई छीन के ले जाता है, तो पेमेंट ई को हो जाएगी, क्योंकि एक बार अगर इंस्ट्रूमेंट बियरर इंस्ट्रूमेंट बन गया तो उसे आप बाद में ऑर्डर इंस्ट्रूमेंट में कन्वर्ट ही नहीं कर सकते। इसलिए बार बार एक लाइन बोली जाती है, once the instrument becomes bearer instrument it can not be converted into order instrument, it will be further endorsed by mere delivery only, सिर्फ आप उसे ट्रांसफर कर सकते हैं। Once the bearer always the bearer. कई बार पूछा जाता है इस लाइन का मतलब क्या है, तो इस लाइन का मतलब इतना सा है जो मैंने आपको बताई। समझ में आई बात? चलिए बात करते हैं एम्बिगियस इंस्ट्रूमेंट्स की। क्या होते हैं ये? ऐसे इंस्ट्रूमेंट जिनको आप बिल ऑफ एक्सचेंज या प्रोमिसरी नोट कुछ भी ट्रीट कर सकते हो। Holder at his own discretion to treat it as bill of exchange या प्रोमिसरी नोट। मतलब सपोज ए ने एक बिल ड्रॉ किया और किस पे ड्रॉ किया? अपने आप पे, और खुद ही उसे साइन किया और उसको फिर सी को इंडोर्स कर दिया। अब एक बात बताओ, ए ने बिल ड्रॉ किया और खुद ही उसे साइन किया और सी को इंडोर्स कर दिया। अब आप इसे बिल ऑफ एक्सचेंज कह लो या प्रोमिसरी नोट कह लो, क्या फर्क पड़ता है? क्योंकि ड्रॉअर, देखो प्रोमिसरी नोट में क्या होता है, ए सीधे प्रॉमिस करता सी को कि आई विल पे यू, यही कहता ना, आई विल पे यू।
जो भी amount of money and so on, और यहाँ बिल बना के खुद ही साइन करके इंडोर्स कर दिया, तो instrument which may be considered as BOE और प्रोमिसरी नोट, और जो होल्डर है that is C, at his own discretion, ये उसके ऊपर है कि वो उसको बिल ऑफ एक्सचेंज मानता है या प्रोमिसरी नोट, उसको हम बोलते हैं एम्बिगुअस इंस्ट्रूमेंट। समझ में आई बात? बहुत सिंपल वर्ड्स में आपको दिया है, सेंटेंस आप खुद बना लेंगे, मेन बात मैंने आपको बताई। अब देखिए सपोज negotiable instrument में जो अमाउंट वर्ड्स में लिखा हुआ है और जो नंबर्स में लिखा हुआ है वो अलग है। सपोज चेक है, चेक में आपने यहाँ लिखा है एक लाख, बट यहाँ लिखा हुआ है टेन थाउजेंड ओनली। तो जो चीज़ वर्ड्स में लिखी हुई है उसको माना जाएगा। The amount stated in word shall be the amount undertaken और ऑर्डर टू बी पेड। ये इंपॉर्टेंट है वन मार्क क्वेश्चन के लिए। Instruments पेबल ऑन डिमांड, जिस पे कोई टाइम स्पेसिफाई नहीं होता उनको हम बोलते हैं instruments पेबल ऑन डिमांड। फटाफट जो है ये आपको ये नोट करने की ज़रूरत नहीं है, ये वाला पार्ट, इसकी जगह आप सिर्फ ये नोट करेंगे, इधर आप ये पूरा नोट करेंगे और इसको आप नोट करेंगे, ठीक है। करिए फास्ट। चलिए बात करते हैं इनकोएट स्टैम्प्ड इंस्ट्रूमेंट की। इनकोएट का मतलब क्या होता है? इनकम्प्लीट। स्टैम्पिंग का मतलब क्या होता है कि देखिए जो भी बिल ऑफ एक्सचेंज बनता है उसको हम कोर्ट ऑफ लॉ से स्टैम्प करवा लेते हैं ताकि कल दिन वो एक लीगल एविडेंस बन सके कि हाँ दोनों पार्टीज के बीच में कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ था, ए ने बी को गुड्स बेचे थे और बी ने उसे साइन करा था और बोला था कि पेमेंट कर दूंगा, तो इसलिए उसे लीगली स्टैम्प करवा लिया जाता है। और स्टैम्प के लिए आपको एक फीस देनी पड़ती है, लीगल फीस, जो जनरली एक डेढ़ परसेंट के आसपास होती है और डिपेंड करता है वैल्यू कितना है। सपोज बिल आपका पाँच लाख रुपए का है तो उसका एक परसेंट हो गया पाँच हज़ार रुपये, ये लीगल फीस उसकी जाती है। अब इनकोएट स्टैम्प इंस्ट्रूमेंट क्या होता है, बड़े ध्यान से देखिए। जहां पर बेसिकली सपोज मिस्टर बी हैं, उन्होंने बिल को साइन किया, स्टैम्प हुआ वो, और ए को पकड़ा दिया और अमाउंट उस पर फिल नहीं किया, ठीक है, बड़े ध्यान से देखना, instrument signed and stamp but incomplete as regard to the amount, amount fill नहीं है, और होल्डर ए को अथॉरिटी दे दी, has the authority to complete it. अब जब ए को अथॉरिटी मिली कि आप अपने हिसाब से अमाउंट भर लेना, अब सपोज उस पर स्टैम्प ड्यूटी हमने दस हजार रुपये पे भरी है, तो ऑब्वियसली ए जो है उस पे दस हजार से ऊपर का अमाउंट नहीं भर सकते। Holder has the authority to complete it but not exceeding the amount covered by the stamp. समझ में आई बात? जितना स्टैम्प है, जितने पे आपने स्टैम्प ड्यूटी पे करी है, सिर्फ आप उतने तक का अमाउंट उसके ऊपर भर सकते हो, उससे ऊपर का अमाउंट अगर भरा जाता है तो वो फिर वैलिड नहीं है। ध्यान से देखिए, holder in due course can recover the amount covered by stamp duty. Holder in due course.
लेकिन अगर होल्डर है, सपोज ए जो है होल्डर इन ड्यू कोर्स है, तो, तो वो दस हज़ार रुपये भर दे और रिकवर कर ले, कोई दिक्कत नहीं है। बट अगर इन केस ए जो है वो होल्डर इन ड्यू कोर्स नहीं है, वो सिर्फ होल्डर है, बड़े ध्यान से समझना। देखो अगर होल्डर इन ड्यू कोर्स है तो जितनी की स्टैम्प ड्यूटी पे करिए उतना अमाउंट रिकवर कर सकता है। लेकिन अगर A holder in due course नहीं है, वो सिर्फ होल्डर है, तो वो बी से कितना अमाउंट रिकवर कर सकता है? Not equivalent to stamp duty, holder can recover the amount intended to be paid. Suppose B ने बी की इंटेंशन ये थी कि ए जो है अप्रॉक्स आठ हज़ार रुपये मैक्सिमम जो है उसमें फिल करेगा, तो फिर ए जो है आठ हज़ार रुपये की ही रिकवरी कर सकता है, स्टैम्प ड्यूटी जो है उसकी इक्विवेलेंट भी अमाउंट रिकवर नहीं कर सकता। अब आपको सोचो कि सर बी की इंटेंशन ये थी कि वो बारह हज़ार लेगा, अरे अगर बारह हज़ार की इंटेंशन होती तो बारह हज़ार की स्टैम्प ड्यूटी पे करता ना वो, उसने पे ही कितने पे करी, दस पे, और उसकी भी इंटेंशन ये थी कि वो आठ से ऊपर नहीं लेगा, आठ हज़ार तक ये चार्ज करेगा, ठीक है। बट उसने सपोज दस भर लिए और वो होल्डर है, तो उस केस में वो सिर्फ आठ हज़ार ही रिकवर कर पाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। होल्डर इन ड्यू कोर्स है तो वो कितना अमाउंट रिकवर कर सकता है, amount covered by stamp duty. लेकिन अगर वो होल्डर है सिर्फ तो वो रिकवर कर सकता है amount intended to be paid, जितनी इंटेंशन थी पे करने की, और that will be decided by the B कि उसकी क्या इंटेंशन थी। ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इनकोहेट स्टैम्प्ड इंस्ट्रूमेंट क्या होता है और एम्बिगुअस इंस्ट्रूमेंट क्या होता है। इस पे क्वेश्चन जनरल एग्जाम में पूछा जाता है, इसलिए इसे एकदम सिंप्लीफाई करके आपके सामने रखा है। और ये दो पॉइंट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, समझ में आई बात। इनकोहेट में याद रखिएगा कि वो साइन एंड स्टैम्प होता है, सिर्फ इनकम्प्लीट होता है as regard to the amount, और होल्डर पे ये राइट होता है, और वो कितने कितने अमाउंट रिकवर कर सकते हैं वो आपको मैंने बता दिया। और एम्बिगुअस के अंदर क्या होता है, जो बीओई और प्रोमिसरी नोट कुछ भी कंसीडर किया जा सकता है, वो होल्डर पे डिपेंड करता है कि वो उसको क्या मानता है। वेरी इंपॉर्टेंट video, प्लीज इसे अच्छे से करिए। चलिए आइए, बहुत सिंपल बातें हैं ये, आप फाउंडेशन लेवल पे भी सीख के आ रहे होते हैं, ध्यान से देखिए। एट साइट ऑन प्रेजेंटमेंट का क्या मतलब होता है, तो एट साइट या ऑन प्रेजेंट का मतलब होता है ऑन डिमांड। आफ्टर साइट लिखा होता है, इसका मतलब क्या होता है, after acceptance in case of bill of exchange, and after presentment for sight in case of promissory note. Please इसे ठीक कर लीजिएगा। देखिए बिल ऑफ एक्सचेंज है तो जैसे ही वो एक्सेप्ट हो जाता है, सपोज कोई बिल ड्रॉ किया गया थ्री मंथ्स के लिए, थ्री मंथ्स आफ्टर साइट, ठीक है, थ्री मंथ्स आफ्टर साइट का क्या मतलब है आप बताओ। सपोज वो बिल ड्रॉ किया गया एक जनवरी को, ठीक है, और उसे एक्सेप्ट किया गया दस जनवरी को, तो जो थ्री मंथ्स आफ्टर साइट है मतलब दस जनवरी से आप उसमें तीन मंथ्स ऐड करेंगे क्योंकि आफ्टर साइट का मतलब क्या है, आफ्टर एक्सेप्टेंस। समझ में आई बात? एट साइट जो होते हैं वो ऑन डिमांड होते हैं, उसमें कोई ड्यू डेट नहीं होती। अच्छा, मैच्योरिटी कैसे निकलती है? ड्यू डेट में 3 डेज ऑफ ग्रेस ऐड किए जाते हैं, वो मैच्योरिटी डेट बनती है आपकी। यस और नो? श्योर। इसको एक बार फटाफट नोट करिए फास्ट। इसके बाद एक छोटी सी बात जो आपको ध्यान रखनी है, इनकेस नोट या बिल स्टेटेड है मंथ्स में तो आप अपनी कैलकुलेशन मंथ्स में करेंगे, और अगर वो डेज में है तो आप अपनी कैलकुलेशन डेज में करेंगे। ये नहीं है कि 60 डेज है तो आप उसे 2 मंथ्स में कन्वर्ट कर दें, या 2 मंथ्स है तो आप 60 डेज में, मंथ में तो मंथ में कैलकुलेशन करनी है, डेज है तो डेज में। ये आप ऑलरेडी फाउंडेशन लेवल पे भी देखते थे, सेम है। आफ्टर डेट है तो इसका मतलब ये है कि from the date it is drawn, और आफ्टर साइट का मतलब क्या होता है, from the date it is accepted. ठीक है, ये इसके बाद आपको करने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद ये एग्जाम्पल है, इसको जस्ट एक बार आप गो थ्रू कर लीजिएगा सारे के सारे। उसके बाद एक चीज़ आपको जो ध्यान रखनी है कि जिस दिन बिल ड्रॉ किया जाता है या प्रेजेंट किया जाता है for acceptance as the case में भी, उसको हमें एक्सक्लूड करना होता है कि सपोज बिल ड्रॉ किया गया 1 अप्रैल को, ठीक है, और बिल है 1 मंथ का, तो 1 अप्रैल में 1 मंथ आप लेते हैं तो ये नहीं है कि आप उसे 30 अप्रैल को टर्मिनेट करेंगे, वो 1 मई को टर्मिनेट होगा, फिर उसमें 3 डेज ऑफ ग्रेस ऐड करेंगे तो ये आपका 4 मई आएगा। या सपोज 1 अप्रैल को है, 30 डेज का है, ठीक है, तो 1 अप्रैल से स्टार्ट नहीं होगी काउंटिंग, काउंटिंग स्टार्ट होगी 2 अप्रैल से। कब से? 2 अप्रैल से, 2 अप्रैल, 3 अप्रैल, 4 अप्रैल, 5 अप्रैल। तो इस तरीके से अगर आप देखेंगे तो आप पहुंचेंगे 1 मई पे, फिर 3 डेज उसमें ऐड करेंगे तो 4 में आएगा। तो date on which bill is drawn और प्रेजेंट फॉर एक्सेप्टेंस, ड्रॉन इसलिए लिखा है अगर आफ्टर डेट है, प्रेजेंट इसलिए लिखा अगर आफ्टर साइट है, ठीक है। एज द केस में भी इज एक्सक्लूडेड, वो डेट आपको एक्सक्लूड करनी है। समझ में आया? इसके बाद जिस दिन मैच्योरिटी हुई, अगर वो पब्लिक हॉलीडे है तो आपको नेक्स्ट प्रीसीडिंग बिजनेस डे लेना होता है। नेक्स्ट से कंफ्यूज होंगे, प्रीसीडिंग बिजनेस डे ले लीजिए। सपोज वो 15 अगस्त है तो फिर आप 14 अगस्त लेते हैं, और अगर वो इमरजेंसी हॉलीडे है तो क्या लेते हैं हम, नेक्स्ट डे, ठीक है। तो देखिए काफ़ी फेमिलियर सा लगता है ये एक्ट, क्योंकि इसमें काफ़ी प्रैक्टिकल हम बिल ऑफ एक्सचेंज में अर्लियर स्टेज पे करके आ रहे होते हैं। इमरजेंसी हॉलीडे है तो नेक्स्ट डे। बड़ा नन्ना मुन्ना प्यारा प्यारा एक्ट है, मज़ेदार एकदम, फ्री के मार्क्स देता हूँ। फटाफट इसे सब आप एक बार जो है नोट करिए। जितना आपको बताया जा रहा है सिर्फ इतना करना है और ज़्यादा दिमाग लगाने की इसमें कोई ज़रूरत नहीं है। चलिए सेक्शन 42, 43 और 44 में कुछ स्पेशल प्रिविलेजेस दी गई हैं होल्डर इन ड्यू कोर्स को, उसकी हम बात करेंगे। क्या ध्यान से देखिए। In case of holder in due course, if bill is drawn by fictitious person, acceptor can not refuse to pay the bill. मतलब सपोज बी ने एक बिल ड्रॉ किया ए पे, ठीक है, और फिर उसे इंडोर्स कर दिया सी को। और बी जो है एक्चुअली कोई पर्सन है ही नहीं, एग्जिस्ट ही नहीं करता, एक फिक्टिशियस पर्सन है, एक कैरेक्टर बनाया गया है बस। ओरिजिनली सी ही बी है, बी तो उसने सिर्फ नाम के लिए कोई पर्सन बना दिया, उसने ड्रॉ किया, उसने एक्सेप्ट किया, ए को ये बात पता लग जाती है। अब सपोज उसने आगे ये इंडोर्स कर दिया डी को, और डी जो है वो होल्डर इन ड्यू कोर्स है, तो यहाँ पर बेसिकली जो है A can not deny payment, A जो है पेमेंट डिनाई नहीं कर सकता। In case of holder in due course, if bill is drawn by fictitious person, acceptor cannot refuse to pay the bill. However, holder in due course need to prove, D को ये प्रूव करना पड़ेगा कि that the handwritings of the drawer, ये जो यहाँ पे हैंडराइटिंग थी और जो फर्स्ट इंडोर्समेंट हुई, दोनों हैंडराइटिंग जो है वो क्या है, सेम है। ये होल्डर इन ड्यू कोर्स को प्रूव करना पड़ेगा। समझ में आई बात? ये स्पेशल प्रिविलेजेस हैं जो होल्डर इन ड्यू कोर्स को मिलती हैं। इसके बाद बिल ड्रॉन, एक्सेप्टेड और endorsed without consideration can not be enforced for recovery of payment. अगर कोई भी बिल ड्रॉ किया गया है, एक्सेप्ट किया गया है, इंडोर्स किया गया विदाउट कंसिडरेशन, तो आप for the recovery of payment उसे इन्फोर्स नहीं कर सकते। सपोज बी ने बिल ड्रॉ किया ए के ऊपर, ठीक है, ये ड्रॉअर है और उसमें कोई कंसिडरेशन नहीं है, तो obviously B can not recover from A. However उसने अगर सी को इंडोर्स कर दिया और सी जो है होल्डर इन ड्यू कोर्स है, तो फिर C can recover the amount from A. However if such bill is further transfer to holder in due course, it gets cleansed from all the defects. वो क्लीन हो जाता है सारे के सारे डिफेक्ट से, and all subsequent party can recover the amount. मतलब सपोज सी ने आगे फिर डी को दे दिया, डी ने आगे ई को दे दिया, तो फिर कोई भी पैसा जो है अपना रिकवर कर सकता है, चाहे वो होल्डर इन ड्यू कोर्स है या नहीं। इवन ये होल्डर भी होगा तो भी पैसे रिकवर कर सकता है। क्यों? क्योंकि एक बार ये होल्डर इन ड्यू कोर्स के हाथ से निकल गया तो एक इस तरह इसका स्टेटस ये है कि समझो बस वो गंगा जल पड़ गया, होता है ना कि गंगा जल डाल दिया तो सब कुछ अमृत हो गया। सेम वे एक बार वो होल्डर इन ड्यू कोर्स के हाथ से निकल गया तो it gets cleansed from all defects. समझ में आई बात? ये कई बार स्पेशल प्रिविलेजेस पूछ लेता है, होल्डर इन ड्यू कोर्स होता क्या है, क्या बेनिफिट है, वो तो आप देख चुके हैं, लेकिन ये कुछ एडिशनल स्पेशल प्रिविलेजेस हैं जो आपसे पूछी जा सकती हैं। और जितने सिंपल वर्ड्स में बता रहा हूँ सिर्फ यही करना है, लॉ पढ़ेंगे तो काफ़ी टेक्निकल लिखा हुआ है इसका। इसके बाद where it is proved that consideration of bill is more than agreed between parties in immediate relation.
सपोज ए और बी के बीच में डिसाइड हुआ था कि बिल बनेगा दस हज़ार का, बट उसने बिल बना दिया पंद्रह हज़ार का। Liability against bill is restricted to the amount as originally agreed. जो लायबिलिटी है वो उतनी रहेगी जितना ओरिजिनली था, दैट इज टेन थाउजेंड। अब देखिए, ये प्रूव करना कोर्ट ऑफ लॉ में बड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि आपने अगर बिल पे एक बार पंद्रह हज़ार लिख दिया तो आप कैसे प्रूव करोगे कि दस हज़ार है। चलो आप किसी तरीके से प्रूव कर भी देते हो। However, it is not applicable in case of holder in due course and he can recover the full amount appearing on bill. But ये बात होल्डर इन ड्यू कोर्स के केस में एप्लीकेबल नहीं होगी। इन द सेंस, ध्यान से देखिए, सपोज ए से बी पे बिल, बी जो है वो ड्रॉअर है, इनके बीच में दस हज़ार की ट्रांजैक्शन हुई थी, बट इसने बिल बना दिया पंद्रह हज़ार का। ए ने भी ध्यान नहीं दिया कि चलो छोड़ो, बी ने आगे सी को दे दिया, सी जो है होल्डर इन ड्यू कोर्स है। अब यहाँ पर सी जो है वो ए से फुल अमाउंट रिकवर कर सकता है, पूरा का पूरा पंद्रह हज़ार रुपये। बट हाँ, अगर सिर्फ होल्डर होता C, holder in due course नहीं होता, तो यहाँ पर ए जो है दस हज़ार रुपये से ऊपर पे करने के लिए बाउंड नहीं है। समझ में आई बात? Where it is proved that consideration of bill is more than agreed between parties in immediate relation, यहाँ immediate relation किसका है, ए और बी का। Liability against bill is restricted to the amount as originally agreed. However, it is not applicable in case of holder in due course and he can recover the full amount appearing on bill. समझ में आई बात? तो बहुत ही सिंपल वर्ड्स में आपको दिया है ताकि आपको कोई परेशानी ना आए। इसके फटाफट अच्छे से नोट्स बना लीजिए, ठीक है।